हेलो फुटीज मेरे चैनल में सभी को वेलकम आज हम बनाएंगे धाबा स्टाइल एक करी बहुती इजी तरीके से हम इसको बनाएंगे जो आप भी खुद बना पाएंगे अगर आज की रेसिपी अपको अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ब देड़ना करके शुरू करते हैं आज की रेसिपी तो चलिए देख लेते हैं तो मैंने यहां पे साथ अंडे को हाट बॉयल कर लिया है जिन में से पांच अंडे को हम प्रीक करेंगे टूथ पीक के मदद से ताकि मसाला अंदर तक अच्छे से जा पाएं और बाकी दो अंड हाफ में कट कर लेंगे और उसके बाद यह जो एक यॉक्स यानि की योलो पोर्शन है वो अलग कर देंगे एक वाइट से और एक जो वाइट हमारा बच्चा है इसको हम एक दम फाइनली चॉप्ट कर लेंगे ऐसे अच्छे से जितना आप फाइनली चॉप्ट करेंगे उतन के बाद हम एक पैन ले लेंगे और उसमें 4 टेबल स्पून कोकिंग ओयल डाल देंगे और फ्लेम को रखेंगे मीडियम और फिर ये पाँच अंडो को हम बहुती लाइट फ्राइ करेंगे 3-4 मिनिट के लिए बस हलका सा ब्राउन ख्रंच आए ताकि एक्स और भी टेस्टी ल लग से निकाल लेंगे बोल में उसके बाद सेम ओयल में ही एक तिछ पत्ता मैंने इसे तोर के डाल ली है और फ्लेम को हम कर देंगे लो मीडियम और ताल देंगे दो सुखी मिच और हाफ टीस्पून खरे जीरा और उसको हम फ्यू सेगेंस के लिए अच्छे से भून और उसके बाद डाल देंगे दो मीडियम साइज ओनियन को मैंने प्यूरी बना लिया है मिक्सी में वह हम डाल देंगे और इसको ब्राउन होने तक हम भूनेंगे देखिए यह अच्छे से इसका कलर चेंज हो चुका है उसके बाद डाल देंगे जिंजर गार्लिक चिली पे अच्छे से इसका भी भूनाई कर लेंगे और इसके बाद डाल देंगे दो मीडियम टमाटर का भी मैंने प्यूरी बनाई है मिक्सी में वह हम डाल देंगे और इसको भी तीन-चार मिनिट के लिए हम भून लेंगे और इसके बाद डाल देंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर वान अन हाफ टीस्पून कश्मीरी मीच पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ और इसके बाद हम डाल देंगे नमक आपकी स्वाद अनुसार आप डालिए इसको भी मिला दें और फिर यह एक गियोक्स यानि की यलो पाट जो है अंडे का वो डाल देंगे और इसको ऐसे स्मैश करेंगे और अच्छे से मसाले के साथ मिला देंगे इसे ग्रेवी प्रीक हो जाएगा उसके बाद डाल देंगे एक कप पानी और इसको भी मिला देंगे और फिर ढखके हम इसको पकाएंगे आठ से दस मिनिट के लिए और आठ से दस मिनिट बाद फिर इसको एक बार चला लेंगे फिर यह अंडे जो है वो हम डाल देंगे ग्रेवी के अंदर और साथ साथ जाल देंगे यह जो एक वाइट्स मेंने महिन कट कर लिया है वो इसको भी मिला देंगे और फिर जाल देंगे हाफ तीस्पून गरब मसाला पावडर और इसको भी अच्छे से ग्रेवी में मिला देंगे और फिर डाल देंगे ग्रेश किया हुआ कसारी मेथी एक टेबिल स्पून एक बहुत अच्छा कुछ भू आएगी बिल्कुल धाबा जैसी इसको भी मिला देंगे और एक टेबिल स्पून चॉप धनिया पत्ता भी हम डाल देंगे और फिर इसको भी मिला देंगे और मिला देने के बाद इसको भी ढखके मीडियम फ्रेम पे पांच मिनिट के लिए पकाएंगे फिर पांच मिनिट पाद हम या पे तीन ग्रीन चिली को तोड़के डालेंगे यह ऑप्शनल है यह अच्छे खुश्बू के लिए और थोड़े तीखे पन के लिए है पर यह ऑप्शनल है तो इसको भी मिला देंगे उसके बाद हम पिल्कुल धाबा स्टाइल में सर्फ करे और मैंने इसको पराठा के साथ सर्फ किया है आप चाहे तो रोटी राइस के साथ भी का सतके है और इसको मैंने खुड़ा सजा लिया है उमीद करती हूं आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो इसको जरूर ट्राइ करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भ अबादे